Hello everyone, welcome you all to our YouTube channel Artist Choice. दोस्तों, आज हम जानेंगे Safety Pin के बारे में, जो हम सबने कभी ना कभी यूज किया है। It is a very useful stuff. लेकिन क्या आप जानते हैं कि Safety Pin का आइडिया आया कहां से और ये बनाया किसने? तो चलिए जानते हैं। तो Safety Pins को जनरली लड़कियां यूज करती है कपड़ों को जोड़ने के लिए, और इसकी यूज होती आ रही है फोर्टीन सेंचुरी बीसी से during Mycenaeans. Mycenaeans Greece was the last phase of the Bronze Age in ancient Greece. उस वक्त इसको फेब्यूले कहा जाता था। The modern safety pin was the invention of Walter Hunt. Walter Hunt was born in 1796 in New York. He worked as a farmer. बाद में वो एक मैकेनिक भी बने। इन्होंने Safety Pin कैसे बनाया, इसके पीछे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है, तो चलिए वो सुनते हैं। तो वॉल्टर हंट ने एक आदमी से फिफ्टीन डॉलर उधार लिया था, जो इनको जल्द ही वापस करना था, लेकिन उनके पास उस वक्त कोई पैसे नहीं थे। उस वक्त हाथ में एक मेटल वायर लेके ये सोच रहे थे कि पैसे कहां से लाएं, और उस वायर को ट्विस्ट करते करते एक शेप बन गया जिससे उन्होंने Safety Pin बनाया। और फिर वॉल्टर हंट ने फोर हंड्रेड डॉलर में इसी Safety Pin का पेटेंट राइट्स बेचा उसी आदमी को जिससे उन्होंने फिफ्टीन डॉलर उधार लिए थे। और आप देख सकते हैं कि इस pin का डिजाइन एक सिंगल वायर से ऐसे किया गया ताकि सुई की तरह इतनी शार्प पॉइंट होने के बाद भी इससे किसी को चोट नहीं लगती। वॉल्टर हंट ने इसीलिए इसका नाम Safety Pin रखा, क्योंकि ये यूज करने के लिए सेफ है। So friends, this is the end of the video. I hope इस वीडियो से आपको कुछ नया जानने को मिला। Thanks for watching the video. Take care.